दिनांक 11 बारह 2022 को मोतिहारी में पूर्वी चंपारण के तमाम शिक्षक अभ्यर्थी तिरहुत प्रमंडल के STET 2019 के नेता मोहम्मद रफुद्दीन और बिहार प्रदेश के सीटीईटी के अध्यक्ष सिद्धार्थ कश्यप के नेतृत्व में गांधी चौक मीना बाजार में माननीय मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री जी के 7वें चरण के नोटिफिकेशन जारी करने के मांग को लेकर पुतला दहन किया गया है। आपको बता दें कि जिसमें मोतिहारी के सभी शिक्षक अभ्यर्थी ने आक्रोश रास्ता किया है। आपको बता दें कि लगातार STET और CTET के छात्र लगातार प्रदर्शन करते रहते हैं, सरकार से नोटिफिकेशन की मांग करते रहते हैं और अपने हक की लड़ाई के लिए लगातार मांग करते रहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। बता दें कि उन लोगों की मांग को लेकर सरकार जो है कभी पूरा नहीं करती है। बता दें कि लगातार STET के कैंडिडेट दर दर भटक रहे हैं, लेकिन उनका काम नहीं हो रहा है। आपको बता दें कि बिहार में नई सरकार के गठन के बाद बीते दिनों ये खबर आई है कि विभागों में आमूलचूल परिवर्तन किए जाएंगे। इस कड़ी में शिक्षा विभाग में भी जल्द ही परिवर्तन देखने को मिल सकता है। इस बात की पुष्टि खुद बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने किया है। बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर सिंह ने कहा था कि राज्य सरकार जल्द ही पिछले पाँच सालों से एक ही जगह अड्डा जमाए अफसरों और तबादला करने जा रही है। इसको लेकर तत्काल मंत्री सेल को भी ये जानकारी दी गई थी और साथ ही ये भी बताया गया था कि इसके अलावा उन्होंने राज्य के अंदर 7वें चरण के शिक्षक भर्ती प्रक्रिया को लेकर भी बड़ी जानकारी साझा करते हुए कहा था कि 7वें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति अगले दो से तीन माह में शुरू कर दिया जाएगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग द्वारा अपनी तैयारियां को अंतिम रूप दिया जा रहा है। यह नियुक्ति पूरी तरह साफ सुथरे सिस्टम से कराया जाएगा। विभाग की तरफ से शिक्षक नियोजन को पारदर्शी बनाने का प्रयास किया जा रहा है। इसके आगे उन्होंने ये भी कहा था कि राज्य के अंदर 7वें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति का पैटर्न प्रधानाध्यापकों और प्रधान शिक्षकों के भांति होगी। शिक्षकों की ये नियुक्ति विशेष वेतन पर विचार किया जा रहा है। आपको बता दें कि लगातार सरकार ने तो ये कहा है कि 7वें चरण का नियुक्ति जल्द होगा, लेकिन फिर भी तमाम जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार आए दिन ऐसी आंदोलन करते रहते हैं ताकि अपनी मांग को सरकार से मांगते रहते हैं। लेकिन उनका कहना है कि अपनी मांग को लगातार हम सरकार से ही मांगते हैं, लेकिन फिर भी हमारा कुछ भी नहीं होता। आपको बता दें कि STET, CTET के तमाम अभ्यर्थी लगातार आए दिन प्रयास करते रहते हैं और अपनी मांग को सरकार से मांगते रहते हैं, लेकिन सरकार उनकी एक नहीं सुनती।